है गाइस जैसर कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं कि इन्हों ने अपना मेकप लुक 2 मिनट में कम्प्लीट कर लिया है तो चलिए हम भी ट्राइ कर लेते हैं मैंने लिया मैंने कंसीलर लिया है अब इसे अपने फेस के जो भी हाइलाइटिट पॉइंट है वहाँ पर एपलाई कर लो ही आइस के साइड में and cheeks, bones के थोड़ा सा नीचे apply कर लेंगे same side में भी ऐसे ही हम apply कर लेंगे और जो concealer हमें लेना है वो लेना है अपनी skin tone से थोड़ा सा light shade होना चाहिए और जो concealer है वो थोड़ी से अच्छी quantity में हमें अपने face पे apply करना क्योंकि यहाँ पर सिर्फ concealer लगाना foundation नहीं लगाना है nose पे, chin पे अच्छे से apply कर लेंगे last में forehead पे हमें concealer को apply कर लेंगे then हमें लगाना है थोड़ा सा blush तो blush को अपने cheeks, bones पे लगाएंगे nose पे, eyes पे and blush जो आप ले रहे हो वो थोड़ा आप देखेगा glossy है फिर lipstick वाला ही होना चाहिए otherwise यह dry जल्दी हो जाएगा और आप चाहो तो brush से भी इस blusher को लगा सकते हैं मैंने finger की head से लगाया है आपको जैसे ठीक लगे आप उस तरीके से apply कर सकते हो अपने पूरे face पे, face पे जहां जहां पे लगाना है वहाँ पर आप इसे लगा लेना और आप देखो यह इसके बाद देखते हैं यह जो 2 minute makeup look कह रहे हैं जैसा सब लोग वैसा यह work करता है या नहीं तो इस makeup look को एक बार complete ज़रूर करिएगा इसके दो फायदे हैं एक तो आपका time भी बचेगा दूसरा जादा product apply करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी और यहाँ पर थोड़ा सा मुझे कम लगा था ब्लशर तो मैंने फिर से इसे apply करा और चीक्स पे उन्होंने नीचे के चीक्स पे साइप लगाया था तो मैंने भी इसे नीचे apply कर लिया है और अब इसके बाद हम makeup fixer लेंगे makeup fixer को अपने पूरे face पे अच्छे से apply कर लोंगे because जो concealer वो अच्छे तरीके से blend हो जाएगा wet beauty blender मैंने लिया है अब इसे अच्छे से पूरे concealer को पहले हम blend करेंगे और यहाँ पे पहले blusher को नहीं चीरना है आपको concealer को अच्छे से blend करना है और उपर sides करते हुए आपको जाना है blending ताकि हमारा जो face है इसको सारा कुछ जब हमारे face पे apply हो जाए blend हो जाए तो हमारा face sharp नज़र आना चाहिए इसके लिए अच्छे से आपको उपर side करते हुए blending करनी है और फिर आप देख सकते हो यहाँ पर concealer लगाने के बाद इस चेहरा कितना जादा clear नज़र आ रहा है मेरा अब इसको मैं जब हमारा यह concealer blend हो जाएगा फिर हम अब करेंगे अपने blesher को blend तो मैंने fingertips के help से ही इसको blend करने के कोशिश करिए आप चाहो तो beauty blender से भी कर सकते हो second side पर मैंने करा बठ हुआनी अच्छे से तो फिर मैंने beauty blender की help से इसे अच्छे से blend कर दिया blending करने के बाद आप देख सकते हो आपको कैसा लग रहा है यह make up ठैक और कुछ इस तरीके से यह 2 minutes make up look complete हो गया है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपको कैसा लगो comment करके जरूर बताइएगा और एक पर try जरूर करिएगा इस make up look को वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर कर दीजेगा वीडियो को channel को कर दीजेगा subscribe क्योंकि इस तरीके की और भी वीडियो मैं आप सब के लिए लेकर आती रहती हूँ फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में till then goodbye and take care everybody love you all